Hey there, press the bell icon and never miss a video on cybersecurity and technology.
पिछले तीन सालों में शायद ही कोई ऐसा वीक होगा जिस पर मैंने कोई वीडियो ना डाली हो। मतलब एक टाइम का मुझे याद है जब मैं एडमिट था, लेकिन I don't know, मतलब अब ऐसा लगता है कि वीक कब एंड हो गया पता ही नहीं चलता। मतलब एक वीडियो बनाकर मैं एंड किया, उसके बाद जस्ट दूसरे वीडियो के बारे में सोचना पड़ता है। जब हम Burnouts की बात करते हैं तो काफ़ी सेंसिटिव मैटर हो जाता है इस फील्ड में, क्योंकि जो कोई भी एक अच्छी पोजीशन में है ना, किसी भी डोमेन से हो, उसने कभी ना कभी किसी पॉइंट ऑफ टाइम में ये फेस किया होगा। तो अगर आप किसी भी तरीके से फैसिनेटेड है इस फील्ड में आने के लिए, तो इस वीडियो को देखे बिना आगे मत बढ़ना। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं ansh और आप देख रहे हैं bitten tech यूट्यूब चैनल। तो आइए शुरू करते हैं। तो मैं सारे एस्पेक्ट्स की बात करूंगा एक एक करके। सबसे पहले बात करते हैं कॉर्पोरेट लाइफ की, जो किसी सिक्योरिटी जॉब में है। तो एक सर्वे के हिसाब से 30% लोग आने वाले 6 महीनों में अपनी जॉब छोड़ना चाहते हैं, जिनमें से 30% लोगों का रीज़न है एक्सेसिव वर्कलोड, 25% लोगों का रीज़न है ज़्यादा वर्किंग आवर्स। तो कोई फिक्स टाइम नहीं होता यहाँ पे। इसको ऐसा सोच के देखो ना कि जो जीरो डेज निकलते हैं, अभी स्प्रिंग बूट वाला निकला था, उसके पहले लॉग फोर जे वाला निकला था, तो इसमें कॉल टू एक्शन इमीडिएट होता है, इन नो टाइम। आपको रातों भी जागना पड़ सकता है, वो कभी भी सरफेस हो सकते हैं ना। तो अभी प्रॉपर कंपनसेशन भी नहीं मिलता उसके लिए कभी कभार। पैसे की बात छोड़ो यार, जो स्ट्रेस होता है ना यहाँ पे, वो उससे कई बढ़कर होता है। और जो प्रेशर आता है आपका अपर मैनेजमेंट से, फिर टेक्निकल आप पैचिंग करते हो उसमें कितना टाइम लगता है, टेस्टिंग में कितना टाइम लगता है, पूरा दिन आप काम कर रहे हो, उसके बाद रात में दिमाग काम नहीं करता, थक जाता है। आप बस एक मोमेंट ढूंढते हो कि कब आपको रेस्ट करने मिले, और उस टाइम पर जो आप अपने दिमाग को स्ट्रेस देते हो, आपकी मेंटल हेल्थ का क्या होगा। स्लीपलेस नाइट्स होती हैं, तो वर्क लाइफ बैलेंस के तो धज्जियां उड़ जाती हैं। इसका सीधा रीज़न है कि जो साइबर इंसिडेंट्स हो रहे हैं, like cyber fraud, espionage, zero day exploits, ये इंक्रीज हो रहे हैं रैपिडली। और कंपनी सिर्फ स्किल्ड लेबर हायर करने में बिजी है, कोई प्रोडक्टिव, कोई रिलैक्स्ड इकोसिस्टम की बात ही नहीं कर रहा है। कितने भी स्किल्ड हो आप, मेंटल हेल्थ पर लोग ध्यान नहीं दे रहे हैं। कितने घंटे स्क्रीन के सामने बैठे रहते हैं, उनका हेडेक का मेन रीज़न है। एक फॉर एग्जाम्पल एक आपको सिनेरियो देता हूं, आपको पेन टेस्टिंग का कॉन्ट्रैक्ट मिला है दो हफ्तों का, दो हफ्ते बीत गए, आपको कोई भी हाई और क्रिटिकल बग नहीं मिला, कुछ छोटे बग्स मिले but you just can't escalate them. तो आपने डिसाइड किया इमेज बचाने के लिए कि आप पूरी एनर्जी इन्वेस्ट कर दोगे, मतलब जैसे भी करके आपको बग ढूंढने हैं उस एक दिन में, आप ब्रेनस्टॉर्म करोगे, उसके बाद आप फिर डॉक्यूमेंटेशन करोगे, आप रिपोर्ट्स बनाओगे, maybe you don't sleep, maybe आप खाना नहीं खाओगे, यूएस यूके के टाइम जोन्स में मीटिंग्स अटेंड करोगे। हर कोई नहीं होता ऐसा, एक्सेप्शंस आर ऑलवेज there. कुछ अच्छी कंपनीज हैं जो केयर करती हैं, जो आपको हेल्दी वर्क प्लेस प्रोवाइड करती हैं, वर्क स्पेस देती हैं, एक प्रोडक्टिव वर्क एनवायरनमेंट देती हैं, अच्छा कंपनसेशन देती हैं, स्किल ट्रेनिंग्स देती हैं, रिलैक्सेशन देती हैं प्रॉपर वर्क लाइफ बैलेंस के लिए। हैं कुछ कुछ, लेकिन हर किसी को अपॉर्चुनिटी सेम नहीं मिलती ना। इसी चक्कर में एक टाइम के बाद लोग जॉब छोड़ देते हैं, लेकिन money should keep coming right. So इसके बाद वो सोचते हैं एंटरप्रेन्योर बनने का, अपना खुद का बिजनेस स्टार्ट करने का, स्टार्टअप करने का। क्या ये इतना ईजी होता है? मतलब आजकल तो लोग बिना जॉब किए स्टार्टअप खोलने का सोचते हैं, इतना ईजी होता है ये? मतलब सोच के देखो, वहां पर आपको अपना ही काम करना है, यहां पर आपको सबका काम करना है। आप खुद एक फाउंडर हो, शुरू में आपके पास लेबर नहीं होती है, आप खुद के मैनेजर हो, आप खुद ही मैनेजर हो, आप खुद ही फाइनेंसर हो, आप खुद ही सेल्स एग्जीक्यूटिव हो, आप खुद ही डेवलपर हो, आप सब कुछ खुद ही हो। नींदें तो यहाँ भी बिगड़ती हैं। एक आदमी खुद से स्टार्ट करके हजारों लोगों की कंपनी खड़ी कर देता है, Burnouts तो उसके भी होते हैं। अब दूसरी बात करते हैं इंडिविजुअल्स की जो किसी बंधन में नहीं है, लाइक किसी कॉन्ट्रैक्ट में नहीं है, किसी जॉब में नहीं है, तो वो पढ़ रहे हैं, वो सीख रहे हैं। अगर आप उनमें से हो तो कभी-कभार आपको ऐसा नहीं लगता कि इतना सब पढ़ने के बाद भी कुछ ना कुछ छूट जाता है, कुछ ना कुछ कमी रह जाती है, मतलब नेवर एंडिंग है। सोच के देखो कि आपने ओवास्प टॉप टेन मास्टर कर लिया और आप बग बाउंड्री करने गए, बग ढूंढने गए, आपको कोई बग नहीं मिला, आपने महीने लगा दिया, आपको बग नहीं मिला। तो अब आप सोचोगे कि आपको कुछ नहीं आता, आप अपने आप को लूजर समझने लगते हैं, आप अपने खुद के एग्जिस्टेंस को क्वेश्चन करने लग जाते हैं। मतलब एक सी टी एफ सॉल्व करने गए, आपसे सॉल्व नहीं हो रहा है, वो उसके चार सौ से पाँच सौ सॉल्व्स हैं, लोगों ने सॉल्व कर दिया, आपसे नहीं हो रहा है। ये सोशल मीडिया ने आपका दिमाग खराब कर रखा है। मतलब लोग हर दिन पोस्ट करते हैं अपनी बाउंटीज, हज़ार डॉलर, पाँच हज़ार डॉलर, दस हज़ार, ये कंपटीशन जीत गए, वो सर्टिफिकेशन मिल गया, ट्विटर पे, लिंक्डइन पे, इंस्टा पे ये जॉब मिल गई, इतने फॉलोअर्स हो गए और पता नहीं क्या क्या। हर कोई अपनी अचीवमेंट्स के बारे में बात करता है। खैर ये इस वीडियो का टॉपिक नहीं है, कभी और बात करेंगे। पॉइंट ये है कि वो सब आप नहीं कर पा रहे, ऐसा आपको लगता है, जबकि रियलिटी ये है कि वो सब भी इस फेज से गुजर चुके हैं। बस डिफरेंस ये है कि उनको फेल होने का डर नहीं था। The failure, the only failure is not trying. Burnout उनका भी हुआ था, उनको भी हजारों डुप्लीकेट्स मिले थे, उन्होंने भी महीने साल लगाए हैं यहाँ तक पहुंचने के लिए। बस ये सब उन्होंने आपको नहीं बताया तो आपने ये समझ लिया कि ये ओवरनाइट सक्सेस है कुछ लोगों के लिए, अनफेयर है ये। इनफैक्ट मैं ये मानता हूं कि लक फैक्टर काम करता है इस फील्ड में शॉर्ट टर्म के लिए, लेकिन लॉन्ग रन को देखोगे तो सिर्फ आपका एफर्ट काम आएगा, लक साथ नहीं देगा। अब एक तीसरी कैटेगरी है कंटेंट क्रिएटर्स की। अब मैं खुद के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करूंगा तो काफ़ी बार ऐसा हुआ है कि मुझे वीडियोस बनाने का मन नहीं करता, ऑनेस्टली। बहुत रीजंस हैं इसके, कभी टाइम नहीं मिलता, कभी पर्सनल काम होते हैं, कभी मूड नहीं होता।
बहुत सारे रीजंस हैं, मतलब मेरी लाइफ में क्या हो रहा है ये सिर्फ मुझे पता है। अप्स एंड डाउन्स हर किसी के लाइफ में होते हैं, तो मन नहीं करता, स्पेशली जब आप जॉब में होते हो, बस सैटरडे संडे का टाइम मिलता है आपको खुद को देने का, रेस्ट करने का, वो टाइम भी मैं यूट्यूब पे देता हूँ। क्यों? क्या मिलता है मुझे? पैसा, ऑफ कोर्स, लोग तो यही बोलेंगे। चलो आप खुद यूट्यूब चैनल बना के देखो और उसमें एफर्ट और टाइम दे करके देखो। इस फील्ड में इतना एफर्ट दो, उस एफर्ट में किस लेवल का कंटेंट बनता है और उस लेवल के कंटेंट में कितना रिटर्न मिलता है, ये लोगों को पता नहीं होता। और यहाँ मैं अपनी बात नहीं कर रहा हूँ, उन सब की बात कर रहा हूँ, उन सब का स्टैंड ले रहा हूँ जो जेन्युइनली कंटेंट बनाते हैं, चाहे वो यूट्यूब हो, चाहे मीडियम हो, चाहे ट्विटर हो, आर्टिकल्स हो, ब्लॉग्स हो, वीडियोस हो, चीट शीट्स हो, माइंड मैप्स हो, कुछ भी। हर कोई मेहनत कर रहा है आपके लिए। कहाँ से पता चला आपको cybersecurity के बारे में? कहाँ से पढ़ रहे हो? कौन गाइड कर रहा है आपको? सब कंट्रीब्यूटर्स हैं, सबकी अपनी अपनी लाइफ है, सबके स्ट्रगल्स हैं, प्रॉब्लम सबको होती हैं। तो अगर आपसे कुछ रिटर्न में मांगते हैं वो तो उसमें कोई बुराई नहीं है। ऑनेस्टली कंटेंट क्रिएशन स्पेशली इस फील्ड में कोई फुल टाइम नहीं करता, सब वॉलंटरीली करते हैं। तो अगर उनको ऐसा लगा किसी टाइम पे कि चीज़ें वैसी नहीं रही या टाइम्स चेंज, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ चेंज, तो वो बनाना छोड़ देंगे। अब आप उन्हें अगर एक्सेप्ट करते हो, उन्हें सपोर्ट करते रहोगे तो शायद वो चालू रखें। एक टाइम ऐसा आता है कि you feel you are compelled, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन गई है तो आपको बनाना ही है। अब मैं दो लाख लोगों को लेकर चल रहा हूँ, जबकि मुझे पता है कि उससे कहीं ज़्यादा लोग मुझे देखते हैं और फॉलो करते हैं और अपने लाइफ के क्रूशियल डिसीजंस लेते हैं मेरे कहने पर। तो मुझे कोई भी टॉपिक, कोई भी वीडियो बहुत ही सोच समझ के लेना पड़ता है, एक एक वर्ड कॉन्शियसली सोच के डिसाइड करना पड़ता है कि उसका इम्पैक्ट पड़ेगा इतने लोगों पर, पूरी इंडस्ट्री पर। और टाइम के साथ लोग फिर आपसे ज़्यादा एक्सपेक्ट करने लगते हैं, जितना ज़्यादा आप बेटर परफॉर्म करोगे उतनी ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस बढ़ती जाएंगी और हर डिमांड बढ़ेगी और सबकी डिमांड पूरी करना इम्पॉसिबल है। देखो, ना मैं आपको डरा रहा हूँ, ना मैं आपको डिमोटिवेट कर रहा हूँ, मैं आपको सिर्फ रियलिटी से फेस करवा रहा हूँ। आपको बहुत लोग मिल जाएंगे जो आपको बहुत फ़ायदे बताएंगे, why to choose cyber security, इतना स्कोप है, इतना पैसा है, व्हाटएवर, लेकिन रियलिटी बताने वाले बहुत कम लोग हैं। और ये चीज़ सिर्फ cybersecurity में नहीं है, ये जनरली पूरी IT industry में ऐसा ही है। Burnouts हर जगह बढ़ रहे हैं और लोग गिव अप कर रहे हैं। तो इट्स नॉट अबाउट कि कोई ऐसी फील्ड है क्या जिसमें कोई स्ट्रगल नहीं है, इट्स अबाउट कि आपको कोई ऐसी फील्ड चूज करनी है जहां पर आप स्ट्रगल करना चाहते हो। सॉफ्टवेयर इंडस्ट्री में भी जो डेवलपर्स होते हैं उनके अपने Burnouts होते हैं। एक फीचर या एक एल्गोरिथम के अंदर एक मॉड्यूल के एक फंक्शन के एक स्टेटमेंट को सही करने में कितना टाइम लगता है, और एक बग रिपोर्ट आ गया तो पैनिक शुरू। तो यहाँ पे साइबर वर्ल्ड में चीज़ें बहुत ही टाइम सेंसिटिव होती हैं, जैसे ही इंसिडेंट होता है तुरंत रिस्पॉन्ड करना पड़ता है।
एक सेकंड का डिले या एक सेकंड जल्दी से भी कोई बड़ा साइबर इंसिडेंट हो सकता है। आउटकम को सोच के काम मत करो, जो प्रोसेस है उस आउटकम तक पहुंचाने के लिए उससे प्यार करो, वरना आप हमेशा डर में जियोगे। तो मैं हमेशा से ये बोलता हूँ कि वही करो जो मज़ा आता है करने में आपको, जो करते रहने की क्रेविंग हो आपको, होती रहे और जिससे सेल्फ सेटिस्फैक्शन मिले। अगर कोई प्रॉब्लम ही ना हो लाइफ में तो उसकी वैल्यू कौन करेगा? प्रॉब्लम्स के अपने खुद के मज़े हैं। तो मैं ये नहीं चाहता कि आप सिर्फ फ़ायदे देख करके एज्यूम कर लो और फिर आके पछताओ या गिव अप कर दो। देखो, अब गुलाब है तो कांटे भी होंगे, बग बाउंटी है तो डुप्लीकेट्स भी होंगे, पैसे हैं तो मेहनत भी होगी। तो that's all I have to say. I hope आपको समझ आ गया होगा कि मैंने ये टॉपिक क्यों चूज़ किया। अब आपका बेस्ट डिसीजन आपके ऊपर है, you are the best जज ऑफ योर लाइफ। बस इतना ही कहना था। अगर अच्छा लगा तो लाइक कर दें, सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। ऐसे वीडियोस मैं डालते रहता हूँ consistently, cyber security, ethical hacking पे गाइड्स, ट्यूटोरियल्स वगैरह वगैरह। तो बस ऐसे ही सपोर्ट करते रहें, देखते रहिए, सीखते रहिए और गुड बाय।